नमस्कार, Hindi Sadhan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हिंदी साहित्य के सभी कालखंडों से प्रश्नों को लेकर मैं उपस्थित हुई हूँ और ये प्रश्न मुख्य रूप से टीजीटी, पीजीटी, नेट जेआरएफ या हिंदी के किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों के लिए यह वीडियो उपयोगी सिद्ध हो सकता है। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखें। अब तक हमने पचहत्तरवें प्रश्न को देख लिया है, आज हम छिहत्तरवें प्रश्न को देखेंगे। इसमें सबसे हमारा अंतिम प्रश्न था, परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधमाई। इस पंक्ति के रचयिता कौन है? तो तुलसीदास जी इस पंक्ति के रचयिता है। अगर आपने इससे पहले वाले वीडियो को नहीं देखा है तो अवश्य ही उसे देख ले। चलिए बढ़ते हैं आज दूसरे प्रश्न के साथ। अगला आज का प्रश्न है जो आधुनिक काल से पूछा गया प्रश्न है, क्योंकि पहले ही मैं बताई हूँ कि हिंदी साहित्य के सभी कालखंडों से प्रश्नों को मैं इस वीडियो में समाहित की हूँ। चलिए देखते हैं बिना देर किए हुए प्रश्नों के क्रम को। प्रश्न है, पल्लव के रचयिता कौन है? तो सुमित्रा नंदन पंत पल्लव के रचयिता है। अगला प्रश्न है, पवित्रता की माप है मलिनता, सुख का आलोचक है दुख, पुण्य की कसौटी है पाप। यह कथन स्कंदगुप्त नाटक के किस पात्र का है? तो यह कथन देवसेना का है। अगला प्रश्न है, पुराणों में अशोक को क्या कहा गया है? तो पुराणों में अशोक को अशोकवर्धन कहा गया है। अगला प्रश्न है, पूरा पाषाण युग में आदि मानव के मनोरंजन का साधन क्या था? तो पूरा पाषाण युग में आदि मानव के मनोरंजन का साधन शिकार करना था। अगला प्रश्न है, पूस की रात कहानी के रचनाकार कौन है? तो पूस की कहानी के रचनाकार प्रेमचंद्र हैं। अगला प्रश्न है, पृथ्वीराज रासो के रचनाकार कौन है? तो चंद बरदाई पृथ्वीराज रासो के रचनाकार है। प्रश्न है, देखिए यहाँ पर थोड़ा सा टाइपिंग में मिस्टेक हुआ है, प्रेमचंद्र के अधूरे उपन्यास का क्या नाम है? तो मंगलसूत्र प्रेमचंद्र का अधूरा उपन्यास है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, प्रकृति के सुकुमार कवि किसे कहा जाता है? तो प्रकृति का सुकुमार कवि सुमित्रा नंदन पंत को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, प्रगतिवाद उपयोगितावाद का दूसरा नाम है, यह कथन किसका है? तो यह कथन नंद दुलारे वाजपेयी का है। अगला प्रश्न है, प्रथम सूफी प्रेमाख्यानक काव्य के रचयिता कौन है? तो प्रथम सूफी प्रेमाख्यानक काव्य के रचयिता मुल्ला दाऊद है। प्रश्न है, प्रभात फेरी काव्य के रचनाकार कौन है? तो नरेंद्र शर्मा प्रभात के फेरी काव्य के रचनाकार हैं। अगला प्रश्न है, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी जाकी अंग अंग बास समानी। प्रस्तुत पंक्तियों के रचयिता कौन है? तो इस पंक्ति के रचयिता रैदास है। अगला प्रश्न है, प्राचीन का विलोम क्या है? तो प्राचीन का विलोम अर्वाचीन। अगला प्रश्न है, प्राचीन काल में मानव द्वारा किस अनाज का प्रयोग हुआ? देखिए, यह प्रश्न थोड़ा सा विवादित कह सकते हैं, क्योंकि कई जगह देखने को मिलता है कि प्राचीन काल में मानव के द्वारा प्रयोग किया गया गेहूं था और कई जगह चावल भी मिलता है। अगला प्रश्न है, प्राचीन भारत में कौन सी लिपि दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती है? तो खरोष्ठी लिपि जो है वो दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती है। प्रश्न है, प्रादेशिक बोलियों के साथ ब्रज या मध्य देश की भाषा का आश्रय लेकर एक सामान्य साहित्य भाषा स्वीकृत हुई, जिसे चारणों ने नाम दिया पिंगल भाषा। अगला प्रश्न है, प्रेम पचीसी कहानी संग्रह के रचनाकार कौन है? तो ध्यान रखना है, प्रेम पचीसी यह कहानी संग्रह प्रेमचंद्र का है। प्रश्न है, प्रेम लक्षण भक्ति को किस भक्ति शाखा ने अपने साधन का मूल्य आधार बनाया? तो कृष्ण भक्ति शाखा ने अपनी साधन का मूल्य आधार बनाया प्रेम लक्षणा भक्ति को। अगला प्रश्न है, प्रेमचंद्र के अधूरे उपन्यास का नाम मंगलसूत्र है। प्रश्न है, प्रेम सागर के लेखक कौन है? तो प्रेम सागर के लेखक लल्लू लाल है। प्रश्न है, बांगरू बोली का किस बोली से निकट संबंध है? तो बांगरू बोली का खड़ी बोली से निकटतम संबंध है। अगला प्रश्न है, बिहारी किस काल के कवि हैं? कवि थे? तो बिहारी रीति काल के कवि थे। अगला प्रश्न है, बिहारी किस राजा के दरबारी कवि थे? तो बिहारी राजा जयपुर नरेश जय सिंह के दरबारी कवि थे। प्रश्न है, बूंदेले हर बोलो की हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। इस पंक्ति के रचयिता सुभद्रा कुमारी चौहान है। सुभद्रा कुमारी चौहान। अगला प्रश्न है, बूंदी नरेश महाराजा भाव सिंह का आश्रित कवि कौन था? तो मतीराम महाराजा भाव सिंह के आश्रित कवि थे। अगला प्रश्न है, बैताल पचीसी के रचनाकार कौन है? तो बैताल पचीसी के रचनाकार सुरति मिश्र है। प्रश्न है, बैर क्रोध का आचार या मुरब्बा है, इस पंक्ति के रचयिता कौन है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल इस पंक्ति के रचयिता है। प्रश्न है, भक्तमाल भक्तिकाल के कवियों के प्राथमिक जानकारी देता है, इसके रचयिता कौन थे? तो भक्तमाल के रचयिता नाभादास थे। प्रश्न है, भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? तो भारत का शेक्सपियर कालिदास को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भारत की प्राचीन भाषा क्या है? तो भारत की प्राचीन भाषा संस्कृत है। अगला प्रश्न है, भारत के किस प्रांत में कोंकणी भाषा बोली जाती है? तो भारत के महाराष्ट्र और गोवा प्रांत में कोंकणी भाषा बोली जाती है। अगला प्रश्न है, भारत के प्रथम राष्ट्रकवि कौन है? तो भारत के प्रथम राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त है। अगला प्रश्न है, भारत भारती काव्य के रचनाकार कौन है? तो भारत भारती काव्य के रचनाकार मैथिली शरण गुप्त है। अगला प्रश्न है, भारत में शिलालेखों का प्रचलन किसने कराया? तो भारत में शिलालेखों का प्रचलन अशोक ने कराया। अगला प्रश्न है, भारत में संस्कृत माँ है, हिंदू बहुरानी और अंग्रेजी नौकरानी किस महापुरुष के अनमोल वचन है? तो डॉक्टर कामिल बुल्के। इन्होंने कहा है कि भारत में संस्कृत माँ है तो वहीं हिंदी बहुरानी है और अंग्रेजी नौकरानी है। उन्होंने इन तीन भाषाओं को कहा है। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे अधिक बोला जाने वाला भाषाई समूह क्या है? तो भारत में सबसे अधिक बोला जाने वाला भाषाई समूह इंडो आर्यन है। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे कम बोले जाने वाले भाषाई समूह क्या है? तो चीनी तिब्बती। चीनी तिब्बती समूह भारत में सबसे कम बोले जाने वाला भाषाई समूह है। अगला प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक लोगों द्वारा कौन सी भाषा बोली जाती है? तो भारत में सर्वाधिक लोगों द्वारा जो भाषा बोली जाती है वह है हिंदी और जिसकी लिपि है देवनागरी। अगला प्रश्न है, भारतीय इतिहास का कौन सा स्रोत प्राचीन भारत के व्यापारिक मार्गों पर मौन है? तो मिलिंद पानहो, मिलिंद पानहो सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय भाषाओं को कितने प्रमुख भागों में बांटा गया है? तो भारतीय भाषाओं को चार प्रमुख भागों में बांटा गया है। अगला प्रश्न है, भारतीय भाषाओं में कौन सी भाषा द्रविड़ भाषा की उत्पत्ति नहीं है? तो मराठी यह द्रविड़ भाषा की उत्पत्ति नहीं है। अगला प्रश्न है, भारतेंदुकृत भारत दुर्दशा किस साहित्य रूप का हिस्सा है? तो भारत दुर्दशा भारतेंदु के लिखा यह नाट्य साहित्य है, इनके द्वारा रचित यह नाटक है। अगला प्रश्न है, भाषा के संबंध में हिंदी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो अमीर खुसरो ने हिंदी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया। अगला प्रश्न है, भिक्षुक कविता के रचयिता कौन है? तो भिक्षुक यह सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के द्वारा रचित कविता है। अगला प्रश्न है, भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध था? तो भीमबेटका गुफाओं के शैल चित्र के लिए प्रसिद्ध था। प्रश्न है, भूषण का कौन सा लक्षण ग्रंथ है? तो भूषण का लक्षण ग्रंथ शिवराज भूषण है। अगला प्रश्न है, भूषण किस रस के कवि हैं? तो भूषण वीर रस के कवि हैं। प्रश्न है, भूषण की कविता का प्रधान स्वर क्या है? तो भूषण की कविता का प्रधान स्वर है प्रशस्ति परक। अगला प्रश्न है, मंदिर बनाने की कला का जन्म किस काल में हुआ? तो मंदिर बनाने की कला का जन्म गुप्त काल में हुआ। अगला प्रश्न है, मजदूरी और प्रेम निबंध के रचनाकार कौन है? तो मजदूरी और प्रेम निबंध के रचनाकार सरदार पूर्ण सिंह है। सरदार पूर्ण सिंह है। तो यहाँ पर यह उत्तर गलत दिया गया है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश किस जिले के देश का प्रथम हिंदी साक्षर जिला घोषित किया गया? तो मध्य प्रदेश के किस जिले को देश का प्रथम हिंदी साक्षर जिला घोषित किया गया? तो नरसिंहपुर को प्रथम हिंदी साक्षर जिला घोषित किया गया। अगला प्रश्न है, मनुष्य के आचरण के प्रवर्तक भाव या मनोविकार ही होते हैं, बुद्धि नहीं, यह कथन किसका है? तो यह कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है। अगला प्रश्न है, मनुष्यता का विपरीतार्थक क्या है? तो मनुष्यता का विपरीतार्थक बर्बरता। अगला प्रश्न है, मनुष्यत्व की साम-, सामान्य भावना को आगे करके निम्न श्रेणी की जनता में आत्मगौरव का भाव जगाने वाले सर्वश्रेष्ठ कवि कौन थे? तो कबीर थे। अगला प्रश्न है, मसी कागज छुओ नहीं, कलम गहे नहीं हाथ, इस पंक्ति के रचयिता कौन है? तो इस पंक्ति के रचयिता भी कबीरदास जी हैं। ऐसा कहा जाता है कि कबीरदास को अक्षर का ज्ञान नहीं था। अगला प्रश्न है, महादेवी वर्मा को किस रचना के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? तो महादेवी वर्मा को यामा के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। अगला प्रश्न है, मुझे तोड़ लेना बनमाली उस पथ में देना तुम फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पथ जावे वीर अनेक, इस पंक्ति के रचयिता कौन है? तो इस पंक्ति के रचयिता माखनलाल चतुर्वेदी है। अगला प्रश्न है, मेगास्थनीज ने अपनी पुस्तक इंडिका में किसके शासनकाल का वर्णन किया है? तो उन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल का वर्णन किया है अपनी पुस्तक मेगास्थनीज में, इंडिका में। मेगास्थनीज ने अपनी पुस्तक इंडिका में चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल का वर्णन किया है। अगला प्रश्न है, मैथिल कोकिल किसे कहा जाता है? तो मैथिल कोकिल विद्यापति को कहा जाता है। प्रश्न है, मैथिली किस भाषा राज्य की भाषा है? तो मैथिली यह बिहार राज्य की भाषा है। अगला प्रश्न है, मैला आंचल उपन्यास के लेखक कौन है? तो मैला आंचल उपन्यास के लेखक फणीश्वरनाथ रेणु है। अगला प्रश्न है, यह युग बच्चों के समान हंसता खेलता आया था, जिसमें बच्चों की सी निश्चलता, अखरपन, सरलता और तन्मयता थी। यह कथन किस आलोचक का है? तो यह कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है। अगला प्रश्न है, यामा के रचयिता कौन है? तो यामा की रचयिता महादेवी वर्मा है। इस रचना पर इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ था। अगला प्रश्न है, रंगभूमि उपन्यास के रचनाकार कौन है? तो प्रेमचंद रंगभूमि उपन्यास के रचनाकार है। अगला प्रश्न है, रक्त है या है नसों में क्षुद्र पानी, जांच कर तू शीश दे देव कर जवानी। इस पंक्ति के रचयिता कौन है? तो माखनलाल चतुर्वेदी जी इस पंक्ति के रचयिता है। प्रश्न है, रस मीमांस रस सिद्धांत से संबंधित पुस्तक है और इस पुस्तक के लेखक है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। प्रश्न है, रसिक प्रिया के रचयिता कौन है? तो रसिक प्रिया के रचयिता केशवदास है। अगला प्रश्न है, राग दरबारी उपन्यास के रचयिता कौन है? राग दरबारी उपन्यास श्रीलाल शुक्ल का है। प्रश्न है, राजभाषा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो बी जी खेर राजभाषा आयोग के अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न है, रानी केतकी की कहानी की भाषा क्या है? तो रानी केतकी की कहानी की भाषा है खरी बोली। प्रश्न है, रानी केतकी की कहानी के रचयिता कौन है? तो रानी केतकी की कहानी के रचयिता ईसा अल्लाह खां है। और रानी केतकी की कहानी का दूसरा नाम उदयभान चरित भी है। तो इस कहानी के दो नाम है, एक है रानी केतकी कहानी, दूसरा है उदयभान चरित। अगला प्रश्न है, रामचरितमानस की भाषा क्या है? तो रामचरितमानस की भाषा अवधी है। प्रश्न है, रामचरितमानस में कितने कांड है? तो रामचरितमानस में सात कांड है। अगला प्रश्न है, दिवसान का समय मेघमय आसमान से उतर रही वह संध्या सुंदरी परी सी धीरे धीरे धीरे, इस पंक्ति के रचनाकार कौन है? तो इस पंक्ति के रचनाकार सूर्यकांत त्रिपाठी निराला है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक वीडियो देखने के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।